नमस्कार दोस्तों चत्तिसगर लेटस्ट न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है मुख्यमंत्री पद को लेकर स्वास्थे मंत्री टीएस सिंग्रदेव का आया बड़ा बयान मुख्यमंत्री पद को लेकर गाहे बगाहे प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री और वरिष्ट कॉंग्रेस नेता टियस सिंग्रदेव के बयान सामने आते रहते हैं वे इस मसले पर कभी खुल कर कुछ नहीं कहते लेकिन कई मौकों पर मुख्यमंत्री नहीं बन पाने का दर्द छल्क कर सामने आ जाता है बहराल सीएम पद को लेकर उन्होंने फिर इस बार मीडिया के सवालों का जवाब दिया है इस बार उन्होंने कहा है कि वो कब मुख्यमंत्री बनेंगे उन्हें नहीं पता लेकिन मिडिया ने उन्हें सीम जरूर बना दिया है विलासपुर में मिडिया से बातचीत के दोरान स्वास्थे मंत्री ने कहा कि अभी तक जो परिस्थिती बनी हुई है वो खुद नहीं जानते कि वो कब मुख्यमंत्री बनेंगे सिंगदेव ने कहा कि उन्होंने राजमीती में आने का कभी नहीं सोचा था लेकिन वे विधायक बने, नेता प्रतिपक्ष बने और CM के लिए भी नाम चल पड़ा उन्होंने मजाकिया लहजे में कहा कि मीडिया ने उन्हें जरूर CM बना दिया है तीएस सिंगदेव ने कहा कि वो ये कहदे कि मुख्यमंत्री नहीं बनना चाहते ये असत्य होगा लेकिन उन्होंने कभी भी CM बनने की पहल नहीं की ये हाई कमान की बात रहती है, हाई कमान निर्मय करता है मंत्री सिंगदेव ने कॉंग्रेस के मैनिफेस्टो पर भी चर्चा की कहा कि पिछले बार की तरह मैनिफेस्टो बनाने का समय अब नहीं रहा पिछली बार पूरे प्रदेश में कारेक्रम कर उन्होंने सब का सहयोग और मार्वदर्शन लिया था उन सुझावों को घोशना पत्र में अनकित कर मैनिफेस्टो तयार किया गया था लेकिन अब उस तरह से घूम कर घोशना पत्र में काम करने का समय अब नहीं है